नमस्कार दोस्तों, InFocus civil academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग समीक्षा अधिकारी की तैयारी संबंधित एक ऐसे विषय पर बात करने जा रहे हैं जिसको लेकर के आमतौर पर परीक्षार्थियों के मन में अच्छा खासा तनाव का माहौल रहता है। उसके बेसिकली दो कारण हैं। सबसे पहला कारण तो ये कि समीक्षा अधिकारी की जो नवीनतम परीक्षा पैटर्न है उसमें इस विषय को लेकर के काफी ज्यादा मात्रा में प्रश्न पूछे जाने लगे हैं। तो साथ ही एक समस्या यह भी आती है कि इससे रिलेटेड जो बुक्स मार्केट में अवेलेबल हैं वो ठीक-ठाक मोटी होने के साथ-साथ काफी बोरिंग भी होती हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे दरअसल agriculture से संबंधित यानी कृषि से संबंधित RO/ARO की परीक्षा के नवीनतम परीक्षा पैटर्न में इसकी क्या भूमिका है। खासतौर पे आप देखते हैं हाल फिलहाल के वर्षों में कृषि संबंधित प्रश्न काफी मात्रा में बढ़ रहे हैं। इसको हम लोग कैसे तैयार कर सकते हैं, कहां से पढ़ सकते हैं, ताकि कम समय में सटीकता के साथ हम लोग इस विषय की समग्र तैयारी कर सकें। आज का ये वीडियो पूरा उसी के लिए डेडिकेटेड है। तो चलिए देखते हैं, शुरू करते हैं इसको। जैसा कि आप लोगों को पता है, agriculture एक ऐसा विषय है जो वास्तव में इसको एक पृथक विषय के रूप में देखना बेमानी होगी। उसका कारण यह है कि ये एक ऐसा विषय है जो कि कई सारे विषयों में ओवरलैप करता है। और खास तौर पे यदि हम लोग बात करें तो तीन विषय ऐसे हैं, जैसे एक तो आपका हो गया ज्योग्राफी, दूसरा हो गया ज्योग्राफी से संबंधित आप देखिए कृषि का एक चैप्टर वहां पर रहता ही रहता है, और उस चैप्टर में क्या चीजें होती हैं, कैसे प्रश्न ज्योग्राफी में पूछे जाते हैं। तो आप लोग देखते होंगे अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं कि किसी भी आ, फसल के लिए जलवायु दशाएं कैसी हैं, या फिर मृदा से संबंधित जो प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, सिंचाई से संबंधित प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, या फिर कई बारी पूछ लिया जाता है कि रबी की फसल कौन सी है, खरीफ की फसल कौन सी है, जायद की फसल कौन सी है, हरित क्रांति से संबंधित कुछ प्रश्न, ये सारी चीजें जो हैं वो ज्योग्राफी के अंदर पूछ ली जाती हैं। एक अन्य विषय भी है जिसमें ये विषय ओवरलैप करता है agriculture का, वो है इकोनॉमिक्स का। इकोनॉमिक्स में जब हम लोग कृषि का चैप्टर देखते हैं तो वहां पर हमें यह समझ में आता है कि जैसे विभिन्न फसलों के उत्पादन संबंधी क्या आंकड़े हैं, जैसे क्या चीज ज्यादा उत्पादित की गई, किस राज्य में की गई, इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, न केवल भारत के स्तर पर बल्कि वैश्विक स्तर पर भी। उसके अलावा आप लोग देखेंगे कई बार योजनाएं वगैरह काफी पूछ ली जाती हैं, ठीक है, कि कौन सी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि या फिर आ, किसान क्रेडिट कार्ड, इससे संबंधित कई सारी योजनाएं वगैरह पूछ ली जाती हैं। कुछ ऐसी संस्थाएं पूछ ली जाती हैं, संस्थाएं जैसे आपसे पूछ लिया गया नाबार्ड, नाबार्ड की स्थापना कब हुई, तो इस प्रकार से भी प्रश्न यहाँ पर पूछे जाते हैं।
एक और विषय है जहां पर इससे रिलेटेड प्रश्न ओवरलैप करते हैं। देखिए, ये चीजें समझना बहुत जरूरी है। ये जरूरी इसलिए है क्योंकि अगर आप इसको समझ गए तो आप ये समझ जाएंगे कि वास्तव में हमें इस पेपर को पढ़ने के लिए, इस सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए क्या अप्रोच बेहतर तरीके से फॉलो करनी चाहिए। और ये जो चीजें मैं बता रहा हूं ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के ही आधार पर बता रहा हूं कि किस प्रकार के प्रश्न मिलते हैं। आप देखे होंगे रोग से संबंधित प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि जैसे तंबाकू में कौन सा रोग होता है, तंबाकू की फसल में, आलू की फसल में रोग से संबंधित प्रश्न बायोलॉजी के सेक्शन पूछ लिए जाते हैं। तो वहीं आप देखेंगे आ, कुछ प्रजातियों से संबंधित या पोषक तत्वों से संबंधित प्रश्न भी यहाँ पर पूछ लिए जाते हैं। ओवरऑल देखें तो इस विषय का नेचर ऐसा है कि ये कई सारे विषयों में ओवरलैप करता है, ज्योग्राफी के, इकोनॉमिक्स के, बायोलॉजी के खास तौर पर। इसके अलावा भी यदि आप बात करें तो आप देखेंगे कि जैसे मान लीजिए हिस्ट्री का चैप्टर आप उठाते हैं, वहां पर आपको पूछा जाता है कि ये भाई रैयतवाड़ी, महालवाड़ी प्रथा, ये सब कृषियों के लिए जो आए थे, कृषक सुधार अधिनियम आए थे, उनसे संबंधित कुछ प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। अब आप ही सोचिए कि इसको जब हम लोग हिस्ट्री में पढ़ते ही हैं तो क्या इसके लिए कोई पृथक बुक पढ़ने की आवश्यकता है? अब इससे संबंधित प्रश्न एक महत्वपूर्ण हो जाता है कि इससे रिलेटेड कौन सी हम लोग बुक फॉलो कर सकते हैं। क्या इसकी सेपरेट बुक्स भी आती हैं? तो जी हाँ आती है। कौन सी अच्छी है उस पर भी हम लोग बात करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा यह समझ लेते हैं कि वास्तव में इस विषय की भूमिका क्या है आपके परीक्षा पैटर्न में। देखिए, हर वर्ष के ज्योग्राफी से कितने प्रश्न पूछे गए, इकोनॉमिक्स से कितने पूछे गए, बायोलॉजी से कितने पूछे गए, और इसमें भी स्पेशली agriculture से कितने पूछे गए, मतलब ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स और बायो, इन तीनों में agriculture से रिलेटेड प्रश्न कितने थे, उनकी यदि हम लोग बात करें तो 2021 में जहां ज्योग्राफी से प्रश्न पूछे गए थे दो, कृषि से संबंधित ज्योग्राफी के अंतर्गत, जैसे एक प्रश्न आपका रबी खरीफ फसल से संबंधित था, तो उसके अलावा एक प्रश्न था कि जैसे जो कोई भी फसल को उपजाने की कंडीशन से संबंधित, तो ऐसे प्रश्न ज्योग्राफी में पूछ लिए गए थे कृषि से संबंधित वाले। और इकोनॉमिक्स में कितने पूछे गए तो वहां पर भी दो प्रश्न पूछे गए, बायोस कितने पूछे गए तो वहां पर तीन प्रश्न पूछे गए। तो इस प्रकार से हमें दिखता है कि यहां पर कुल मिलाकर सात प्रश्न आपके 2021 की परीक्षा में agriculture चैप्टर से पूछे गए। उसके बाद यदि हम लोग बात करें 2016 में, 2016 में हम लोग देखते हैं कि जहां ज्योग्राफी से पूछा गया एक प्रश्न, इकोनॉमिक्स से कोई नहीं पूछा गया, बायोस पूछा गया दो प्रश्न, कुल मिलाकर यहां पर तीन प्रश्न पूछे गए agriculture सेक्शन से। तीसरा यदि देखें 2017 में तो जीरो तीन तीन यानी छह प्रश्न पूछे गए, उसके पहले पूछे गए आठ प्रश्न, उसके पहले पूछे गए तीन प्रश्न। इन प्रश्नों के पूछे जाने के पैटर्न को अध्ययन करना बहुत जरूरी होता है जब आप किसी विषय को पढ़ने जा रहे हैं, समझने जा रहे हैं। देखिए, बात करते हैं कि इतने जब इससे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, समीक्षा अधिकारी की खास तौर पर जो प्रारंभिक परीक्षा है उसका जो इस समय एक ट्रेंड चल रहा है, वहां पे कृषि से संबंधित अच्छे खासे प्रश्न पूछे जाते हैं। और एक एवरेज यदि हम लोग ले तो वो एवरेज बैठता है करीब छह से सात प्रश्नों का। अब जाहिर सी बात है कि एक छोटा सेक्शन जिसमें छह से सात प्रश्न मिल जा रहे हैं हमें, वो एक बड़ी बात है। तो यानी ये आपके लिए एक कैची एरिया है, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज वाला एरिया है, जिसमें आप लोग कम मेहनत में प्रिपेयर कर सकते हैं। इससे रिलेटेड एक समस्या और है, वो समस्या ये है कि इससे संबंधित जो बुक्स मार्केट में अवेलेबल हैं वो बुक्स दरअसल अच्छी खासी मोटी बना दी गई हैं। अभी हाल फिलहाल के वर्षों में वो क्रमशः उसके पेजेस बढ़ाते जा रहे हैं। हम लोग क्या करें कि उन पेजेस को कम कर सकें अपनी तैयारी में, या फिर हम लोग उन बुक्स को कैसे कंसाइज कर सकते हैं, पढ़ने का मैटर कैसे कंसाइज कर सकते हैं, अब बात करते हैं उस पे जरा। तो देखिए, अच्छे खासे प्रश्न यहाँ पे पूछे जा रहे हैं, बात ठीक है। बात करते हैं कि इससे रिलेटेड बुक्स कौन सी मार्केट में अवेलेबल हैं। तो बुक्स में देखें तो एक सबसे जो अच्छी बुक होती है वो होती है परीक्षा वाणी की बुक। यहाँ पर कृषि से संबंधित एक काफी फेमस बुक है। उसके अलावा यदि बात करें तो एक किरण पब्लिकेशन की भी आती है और कुछ अन्य छोटे-छोटे प्रकाशन भी कई सारे होते हैं जो कृषि से संबंधित पूछे जाते हैं। यहां पर हम लोग बात करें तो जो वाणी की बुक है वो निर्द्वंद रूप से अभी के उपलब्ध बुक्स में सबसे अच्छी बुक्स में मानी जाती है वाणी की बुक। लेकिन इसकी भी अपनी कुछ खामियां हैं। वो खामियां क्या हैं कि एक तो इस बुक्स को काफी मोटा बना दिया है, मतलब काफी ये मोटी बुक्स हो गई हैं, कई सारे इसमें फैक्ट्स अननेसेसरी बहुत ज्यादा बढ़ाकर डाल दिए गए हैं। और जब फैक्ट्स ज्यादा रहते हैं, मतलब याद करने वाली चीजें ज्यादा हैं, तो निश्चित तौर पर उसको कवर कर पाने में अच्छा खासा एक तो आपका समय जाया होगा, दूसरी बात केवल पढ़ना ही नहीं होता है बल्कि रिवीजन भी करना होता है, जिसकी वजह से वो काफी बोरिंग भी हो जाता है। जब चीजों को केवल याद ही करना है तो काफी बोरिंग हो जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसको हम लोग कैसे कम कर सकते हैं? देखिए, वाणी की बुक में आप देखेंगे तो कई सारे चैप्टर, पहली बात तो ये दरअसल है क्या, तो यहां पर वही तीन चीजें हैं। ज्योग्राफी में आप कोई भी बुक पढ़ते हैं उसमें जो कंटेंट है वही यहाँ पे वाणी की अलग से कृषि वाली बुक में भी वही कंटेंट आपको मिलेगा। कुछ अननेसेसरी फैक्ट्स यहाँ पे ज्यादा मिल जाएंगे। बायो में जो फैक्ट्स मिलेगा वही आपको यहाँ पे मिलेगा, कुछ अन्य चीजें भी डाल देते हैं। और उसके अलावा इकोनॉमिक्स का भी यही हाल है।
अब देखिए तो आप यहाँ पे ज्योग्राफी, बायो और इकोनॉमिक्स, ये जो तीनों एरियाज हैं इनसे रिलेटेड तो वाणी की पुस्तक में मिलता ही है। कई बार ये लोग ज्योग्राफी से संबंधित कुछ अन्य चैप्टर्स हैं, जैसे जो कृषि की भूमिका बनाते हैं, जैसे आपका सिंचाई का चैप्टर हो गया, जैसे आपका कृषि संबंधित मृदा का चैप्टर हो गया, ये सभी चैप्टर भी यहाँ पर डाल दिए जाते हैं, जिसका वास्तव में आप लोग अध्ययन अपने ज्योग्राफी वाले सेक्शन में करते ही हैं। अब जब ज्योग्राफी वाले सेक्शन में आप इसका अध्ययन करते हैं तो आपको यहीं से इसको दोबारा पढ़ने की यहाँ से क्या आवश्यकता है, जबकि आप इसे ज्योग्राफी में पढ़ ही लेते हैं, बायो में आप इसे पढ़ ही लेते हैं, तो फिर अलग से पढ़ने की क्या आवश्यकता है। जब ज्यादातर चीजें आप अपने इन रिस्पेक्टिव विषय में कवर कर चुके हैं तो फिर अलग से इसकी पुस्तक को पढ़ने की कोई खास आवश्यकता होती नहीं है। लेकिन जो लोग वाणी को पढ़ रहे हैं उनके लिए मैं एक बात जरूर बताना चाहूंगा कि ऐसी पुस्तक है जहां से एक भी प्रश्न इसके बाहर का नहीं जाएगा, ये बात सत्य है। क्यों? क्योंकि इसमें काफी ज्यादा मटेरियल है और जब मटेरियल ज्यादा होता है तो उससे प्रश्न को फंसाना आसान हो जाता है। वो कोई भी बुक का या किसी भी कोचिंग के नोट्स का ये हाल होता है। तो अब आप देखिए कि वाणी की बुक से कोई भी प्रश्न नहीं बाहर जाएगा, इसका मतलब जो लोग इसे ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जो लोग इसको रिवाइज भी कर चुके हैं या पहले कई बार पढ़ चुके हैं, वो लोग तो बिना किसी द्वंद्व के इसको पढ़ते रहें, क्योंकि इससे उनको निश्चित रूप से फायदा मिलेगा। लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो कि दरअसल कृषि से संबंधित विषय को नहीं समझ पा रहे होंगे या फिर उन्होंने अभी तक किसी ऐसी विशेष पुस्तक का अध्ययन नहीं किया होगा। उनको मेरी सलाह यह है कि समय को देखते हुए, जिस हिसाब से अभी समय है, आप कोई भी बुक अभी ना पढ़िए, बल्कि आप जो भी ज्योग्राफी की बुक फॉलो कर रहे हैं उसी में कृषि के चैप्टर को देख लीजिए, उसके साथ में उस विषय के घटना चक्र को, पूर्वावलोकन को जरूर सॉल्व कर लीजिए। मान लीजिए आप जब भूगोल से संबंधित घटना चक्र उठाएंगे, वहां पे आपको कृषि से संबंधित प्रश्न अलग से दिख जाएंगे। तो यानी आप उस बुक को अध्ययन कीजिए। आप कोई भी बुक पढ़ रहे हैं, क्विक बुक पढ़ रहे हैं, पेरियार पढ़ रहे हैं, महेश बर्नवाल पढ़ रहे हैं, कोई भी बुक पढ़ रहे हैं, आप उससे संबंधित या फिर परीक्षा वाली पढ़ रहे हैं, उससे संबंधित वो बुक पढ़िए और उसके साथ में क्वेश्चन आंसर्स उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए। यही काम आप बायो में कीजिए, यही काम आप इकोनॉमिक्स में कीजिए। इसके हिसाब से आपकी तैयारी काफी हद तक वही हो जाएगी जो यहां इस बुक से होती है। कुछ अननेसेसरी फैक्ट्स यहां पर आपको बल्कि नहीं ही पढ़ने होंगे, जिसकी वजह से आपका समय बचेगा। इन शॉर्ट आपको केवल देखिए पढ़ना ही नहीं है, आप पढ़ने को पढ़ लेंगे, आपके पास इतना समय है कि आप वाणी की बुक भी पढ़ सकते हैं, लेकिन केवल पढ़ने से काम नहीं चलता है। काम चलता है उसको कम से कम तीन बार रिवाइज करने से। अगर आप तीन बार नहीं रिवाइज कर पा रहे हैं तो वास्तव में आपके पढ़ने का कोई औचित्य नहीं है, क्योंकि सारी चीजें आपके दिमाग में नहीं बैठ पाएंगी।
इस कारण से मेरी ये पर्सनल सलाह ये रहेगी कि अभी के समय को देखते हुए अगर आप इसको पहले से किसी विशेष पुस्तक से नहीं पढ़े हो तो फिर आप चाहें तो इसे अवॉइड कर सकते हैं किसी विशेष पुस्तक से पढ़ना, बल्कि आप जो भी सब्जेक्ट की, जैसे ज्योग्राफी की आप जो भी बुक फॉलो कर रहे हैं, बायो की और इकोनॉमिक्स की, इनको लेकर ही उन बुक्स को फॉलो कीजिए। साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए। करंट अफेयर्स का जो पोर्शन है, करंट अफेयर्स की मैगजीन में जो इकोनॉमी से रिलेटेड प्रश्न आते हैं, कृषि से संबंधित भी प्रश्न वहीं से अक्सर पूछ लिए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल उत्पादन से संबंधित या फिर योजनाओं से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो दरअसल करंट अफेयर्स से ही रिलेटेड होते हैं। इन शॉर्ट अगर बात करें तो कृषि एक पृथक विषय के रूप में आप इसे ना देखें, बल्कि विभिन्न विषयों में ओवरलैप करने वाले विषय के रूप में देखें। उससे आपकी न केवल तैयारी आसान होगी, बल्कि आपको बहुत ज्यादा अतिरिक्त ध्यान नहीं देना होगा किसी भी पुस्तक को बार-बार पढ़ने और रिवाइज करने में। तो ये रहा आज का आपका वीडियो जिसमें मैंने कृषि से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पहलुओं पर चर्चा की। उम्मीद है आपको इससे संबंधित जो भी डाउट्स हो उस वो आपके थोड़ा सा सॉल्व हुए होंगे। और अन्य किसी भी संदेह समाधान के लिए आप लोग हमारे कमेंट्स में, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, वहां पर प्रश्न पूछ सकते हैं। तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।